क्या आपने कभी अपने बगीचे में बोर्डो मिश्रण का उपयोग किया है?
बोर्डो मिश्रण, क्या वह किसी प्रकार का पौधा स्प्रे या कवकनाशी नहीं है?
हाँ, यह एक लोकप्रिय कवकनाशी है, विशेष रूप से पौधों पर फंगल रोगों को रोकने के लिए। ये कॉपर सल्फेट और चूने से बना है।
दिलचस्प, इसे कैसे उपयोग करते हैं?
आमतौर पर इसे निवारक उपाय के रूप में पौधों पर स्प्रे करते हैं, खासकर अंगूर, टमाटर और आलू के लिए। ये डाउनी फफूंदी और अन्य फंगल संक्रमण को नियंत्रित करने के लिए बहुत अच्छा है।
तो, इसे कैसे तैयार करते हैं?
ये सरल है। आप कॉपर सल्फेट और हाइड्रेटेड चूने को अलग अलग पानी में मिला लें, फिर उन्हें मिला लें। कॉपर सल्फेट को संभालते समय सुरक्षात्मक गियर का उपयोग करें।
अनुपात क्या है?
आमतौर पर यह 10 लीटर पानी में 1 किलो कॉपर सल्फेट और 1 किलो चूना मिलाकर तैयार किया जाता है।
और हम इसे कब लागू कर सकते हैं?
बीमारी के किसी भी लक्षण से पहले इसे लागू करें। हर 10 से 14 दिन में दोहराएं।
क्या हम इसे घर पर बना सकते हैं?
बिल्कुल। कॉपर सल्फेट को पानी में घोलें, बुझे हुए चूने को एक अलग बर्तन में रखें, फिर मिला लें। हमेशा सुरक्षा दिशानिर्देशों का पालन करें।
समझ गया। जानकारी के लिए धन्यवाद। मैं इसे अपने बगीचे में आजमाऊंगा।
ये पौधों के स्वास्थ्य के लिए गेम चेंजर है।